तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं कि दिनांक 25 जून 2020 से शुक्र ग्रह मार्गी होने वाले हैं। तो शुक्र ग्रह के मार्गी होने से कई राशि वालों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा, कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता के योग बनेंगे और आर्थिक रूप से भी लाभ प्राप्त होता रहेगा। तो शुक्र ग्रह दिनांक 25 जून 2020 को मार्गी होने वाले हैं। शुक्र ग्रह का मार्गी होना कई राशियों के लिए शुभ परिणाम लेकर के आया है। तो इस समय वर्तमान में शुक्र ग्रह वृषभ राशि में स्थित है। शुक्र की मार्गी चाल से कई राशि के जातकों के जीवन में भौतिक सुख संसाधनों में बढ़ोतरी के योग रहेंगे, आर्थिक संकटों का समाधान मिल पाएगा। वहीं वैवाहिक और प्रेम जीवन में आ रही परेशानियां, संकट दूर हो जाएंगे। यह समय काफी लाभप्रद रहेगा। तो आइए अब हम जानते हैं कि आपकी राशि के अनुसार शुक्र ग्रह के मार्गी होने से क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार शुक्र ग्रह की सीधी चाल से आपको आर्थिक लाभ के प्रबल योग बनेंगे। आपको भौतिक सुख संसाधनों में बढ़ोतरी के योग रहेंगे। वहीं दाम्पत्य जीवन आपका सुखद बना रहेगा। पति पत्नी के बीच चल रहे विवाद आपके दूर हो जाएंगे। आपके निजी संबंधों में ताजगी आएगी। आपका कहीं प्रेम संबंध यदि चल रहा है तो बात विवाह तक पहुंच जाएगी। इस दौरान जिनका विवाह नहीं हुआ हो उनके उनके लिए विवाह प्रस्ताव मिल पाएंगे, लेकिन आपको प्रयत्न अवश्य करना चाहिए। यह समय जो है आर्थिक रूप से भी आपके लिए बेहतर साबित होगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आपके भौतिक सुख संसाधनों में बढ़ोतरी के योग रहेंगे और आपके सपने साकार होने के योग हैं, लेकिन परिश्रम में अपने कमी बिल्कुल नहीं आने दें। दाम्पत्य जीवन में आपके मधुरता बनी रहेगी। जिन लोगों के विवाह में अब तक कोई समस्याएं या बाधाएं उत्पन्न हो रही थी उनकी समस्याएं दूर हो जाएगी और उनको विवाह प्रस्ताव मिल पाएंगे, लेकिन आपको प्रयत्न इसके लिए अवश्य ही करना चाहिए। वैसे आर्थिक रूप से यह समय आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आपकी धन संपत्ति में बढ़ोतरी के योग रहेंगे, लेकिन यही संपत्ति विवादों का कारण भी बन सकती है, इसलिए परिजनों के साथ प्रेमपूर्ण व्यवहार अवश्य करें और परिजनों के बीच पैतृक संपत्ति को लेकर विवाद ज़्यादा बढ़ सकता है। इस समय आपको अपने बिजनेस पर फोकस अवश्य करना चाहिए। अपने मन को एकाग्र रख करके आपको काम करते रहना चाहिए, उसका भविष्य में आपको अच्छा परिणाम मिलने वाला है और आपके निजी संबंधों में सुधार रहेगा। वैवाहिक संबंधों में चल रहे संकट आपके दूर हो जाएंगे। आर्थिक पक्ष इस दौरान आपका मजबूत बना रहेगा। अगली राशि है कर्क।
तो कर्क राशि वालों के अनुसार आपकी आमदनी आमदनी के साधनों में बढ़ोतरी के योग रहेंगे। कारोबार के लिए यह समय काफ़ी उचित फलदायी रहेगा और प्रेम जीवन में किसी की तरफ से प्रपोजल आपको मिल पाएगा। यदि पहले से आप किसी से प्रेम में हैं तो आपके संबंध जुड़ने के ज़्यादा योग रहेंगे, यानी विवाह के प्रबल योग बनेंगे। जिनका विवाह नहीं हुआ हो उनको विवाह प्रस्ताव इस दौरान मिल पाएंगे, लेकिन उनको प्रयत्न अवश्य करना चाहिए। इस दौरान आप ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो अपने कार्यक्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे। यह समय धन प्राप्ति के लिए बेहतर साबित होगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार विभिन्न स्रोतों से आमदनी के योग आपके लिए बनेंगे। यदि आप सरकारी क्षेत्र में नौकरी आदि करते हैं तो आपको इस दौरान लाभ मिलने की प्रबल संभावना रहेगी और समाज में भी किसी भी प्रकार से सहयोग आप करते हैं तो आपको सम्मान की प्राप्ति होगी, पद प्रतिष्ठा की आपको प्राप्ति होगी और दंपति एक सुखद जीवन का आनंद उठा पाएंगे। यह समय आर्थिक रूप से आपके लिए बेहतर साबित होगा। अगली राशि है कन्या। तो कन्या राशि वालों के अनुसार किस्मत का साथ इस दौरान आपको भरपूर मिल पाएगा। बिगड़े हुए काम आपके बनने लगेंगे, रुके हुए कार्य आपके संपन्न हो जाएंगे। आपको इस दौरान थोड़ा सा धैर्य भी धारण करना चाहिए। आर्थिक स्थिति में आपके पहले से काफ़ी सुधार होगा। वस्त्र आभूषण के रूप में उपहार आदि मिलने के प्रबल योग रहेंगे और जो लोग योग्यता जिनके पास है, नौकरी की जो तलाश कर रहे हैं, उनकी तलाश पूरी हो पाएगी। जिनके पास अच्छी योग्यता है उन्हें अच्छी पद प्रतिष्ठा प्राप्त होने के योग रहेंगे। यह समय आर्थिक रूप से काफ़ी बेहतर साबित होगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार इस समय आपकी परेशानियां कम हो जाएगी। तनाव यदि आपको पहले से होगा तो खत्म हो जाएगा। हालांकि इसके लिए आपको प्रयासरत रहने की आवश्यकता रहेगी। ईमानदारी से अपने काम को आप करते रहेंगे तो आप सफल रहेंगे। प्रेम संबंधों में गर्माहट बनी रहेगी और पहले जैसी कड़वाहट तो नहीं रहेगी, लेकिन अभी भी आपके रिश्ते पूरी तरह से सामान्य नहीं रह पाएंगे। तो इस दौरान आर्थिक रूप से यह समय आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। आय के नए नए साधन आपको प्राप्त हो सकते हैं अथवा कोई नए अवसर इस दौरान आपको प्राप्त हो सकते हैं। किसी भी अवसर को अपने हाथ से आपको जाने नहीं देना चाहिए। यह समय आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों के अनुसार वैवाहिक जीवन आपका उत्तम रहेगा। जीवन साथी के साथ रिश्ते आपके मधुर रहेंगे। जिन दंपतियों की नई नई शादी हुई है उनके लिए यह समय बेहद खूबसूरत महत्वपूर्ण रहने वाला है और प्रेमी प्रेमिका के साथ बिगड़ी हुई बात बनने के योग रहेंगे। नए संबंध बनने के योग रहेंगे। व्यापार व्यवसाय में विशेष लाभ के योग बनेंगे। आर्थिक रूप से यह समय आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा, क्योंकि इस दौरान आय के नए नए साधन आपको प्राप्त होते रहेंगे और आपको नए नए अवसरों की प्राप्ति होगी। नए लोगों से संपर्क आपका बनेगा जो भविष्य में काफ़ी लाभप्रद आपके लिए रहेंगे।
अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार सेहत के लिए यह समय काफी उत्तम फलदायी रहेगा। मानसिक और शारीरिक रूप से दुर्बलता आपकी दूर हो जाएगी। शत्रु पक्ष भी आपसे भयभीत रहेंगे। यदि आपके पहले से आपके कोई गुप्त शत्रु भी है तो वे आपके शत्रु परास्त हो जाएंगे। अपने संबंधों को ऊर्जावान बनाए रखने के लिए इस दौरान उपहारों का आदान प्रदान आपको करते रहना चाहिए और प्रेमपूर्ण सभी से व्यवहार आपको करते रहना चाहिए, जिससे कि सभी का सहयोग व समर्थन आपको समय के अनुसार मिलता रहे। यह समय आर्थिक रूप से आपके लिए काफ़ी बेहतर साबित होगा। केवल आप ईमानदारी से और मन लगा करके काम करते रहेंगे तो आप काफ़ी सफल रहेंगे। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार इस दौरान आपको कोई कामयाबी हासिल होने के योग रहेंगे। किसी महत्वपूर्ण कार्य के मिलने से आपके अंदर खुशी रहेगी। आत्मविश्वास का स्तर काफ़ी ऊंचा रहेगा और विद्यार्थी वर्ग के लिए यह समय काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। किसी विषय विशेष की आप तैयारी करते हैं तो उसमें इस समय काफ़ी सफलता आपको प्राप्त हो पाएगी। किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की यदि आप तैयारी करते हैं तो उसमें भी इस समय मेहनत करने से आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो जाएगी। आर्थिक क्षेत्र में लाभ प्राप्त होने की प्रबल संभावना रहेगी और आपकी सेविंग से इस बार इस समय बढ़ पाएगी, यानी इस दौरान आप धन अर्जित कर पाएंगे, धन को इकट्ठा कर पाएंगे। आर्थिक रूप से यह समय आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आपकी नेतृत्व करने की क्षमता इस दौरान बढ़ जाएगी। आत्मविश्वास का स्तर काफ़ी ऊंचा रहेगा। अचानक धन प्राप्ति के योग भी आपके लिए बनेंगे और पैतृक संपत्ति मिलने के अनुसार आपके परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा और कानूनी फैसला आपके ही हित में रहेगा। यदि पहले से आपका कोई विवाद चल रहा हो तो वह फैसला आपके ही पक्ष में रहने वाला है, किंतु इस दौरान वर्तमान समय में आपको किसी विवाद में पड़ने से बचना चाहिए। सभी से प्रेमपूर्ण व्यवहार आपको करते रहना चाहिए और परिजनों से बिगड़े संबंध में, में सुधार रहेगा। भाई बहनों के साथ मिलकर के किसी भी नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, उसमें आपको विशेष सफलता प्राप्त हो जाएगी और आय के नए नए साधन इस दौरान आपको प्राप्त होते रहेंगे या कोई नए नए अवसर आपको प्राप्त हो जाएंगे। यह समय आपको पूरी मेहनत करने का समय रहेगा। आप मन लगा करके पूरी ईमानदारी और अपने बुद्धि कौशल से जिस किसी भी काम की शुरुआत करेंगे उस कार्य में आपको अच्छी सफलता मिल जाएगी। यह समय जो है आर्थिक रूप से आपके लिए बेहतर साबित होगा और स्वास्थ्य की दृष्टि से यह समय आपके लिए सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।